आप जुड़ चुके हैं IBAN NEWS NETWORK के साथ और मैं हूं मुश्ताक अली बाबा। Programme is special meet. आज स्पेशल मीट प्रोग्राम में हम एक स्पेशल गेस्ट से इंटरेक्ट करने जा रहे हैं, एक ऐसी शख्सियत से जिन्होंने हाल ही में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट हासिल की, बहुत बड़ी अचीवमेंट, और मुल्क भर के साथ साथ कश्मीर का नाम उन्होंने रोशन किया। जी हाँ, हाल ही में आपने सोशल मीडिया पे भी देखा, हाल ही में आपने डिजिटल मीडिया पे भी देखा, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी आपने देखा कि कश्मीर के दो वो जानबाज सिपाही, वो दो बबर शेर हम उनको कहेंगे, जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को क्लाइंब किया। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। इससे पहले भी मेरी लाइव इंटरेक्शन इनके साथ हुई है, लेकिन तब ये दिल्ली में थे, लेकिन मैंने मुनासिब जाना कि मैं फेस टू फेस मुलाकात करूं। ये मेरे साथ इस वक्त जो चेहरा सामने है ये जावेद इकबाल खान साहिब है, मोहम्मद इकबाल खान साहिब है, जिनका ताल्लुक आवरा रिशवारी कुपवाड़ा से है। तो आज मजीद फेस टू फेस इनसे इंटरेक्शन होगी और जो हमारे व्यूअर्स है वो आज सबक ज़रूर सीखेंगे कि किस किस कदर काम करना होता है फील्ड में, किस कदर मेहनत करनी होती है, किस कदर लगन से काम करना होता है। जावेद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया।
अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले पूरे अवाम को मुबारकबाद देना चाहूँगा कि मैं सक्सेसफुली समिट करके अपने कश्मीर, अपने घर वापस लौटा हूँ। मुझे बड़ी खुशी हो रही है और बाकी इसका क्रेडिट जो है वो मेरे Jawahar institute of mountaineering and winter sports के प्रिंसिपल कर्नल I S Thapa साहब को जाता है और बाकी मेरे मम्मी डैडी को, जिनकी दुआओं की वजह से मैं सक्सेसफुली समिट करके वापस आया हूँ। जी।
अच्छा, अगर मैं आपसे पहले ये जानूंगा कि आप एक दूर दराज इलाके में रहते हैं, आपकी परवरिश कहाँ पे हुई, क्या यहीं पे हुई, फिर आप आर्मी में भी काम करते हैं, आर्मी में भी, तो कब से शौक़ था? क्या आर्मी में शौक जाना पहले से ही शौक़ था, उसके बाद माउंटेनियरिंग का शौक़ कब से पैदा हुआ?
जी, आर्मी में जाने का शौक़ तो मेरा था ही था। जब मैं बचपन से ही, जब मैं क्लास स्कूलिंग था, मैं यहीं पे पला बड़ा हूँ, अपने इसी आवरा रिशवाड़ी में ही। तो मेरी स्कूलिंग यहाँ आवरा में ही हुई है। उसके बाद फिर मैंने हाँ, तब से स्कूलिंग टाइम से ही मेरा ये शौक़ था कि मैं आर्मी ज्वाइन कर लूँ। तो फिर मैंने ट्वेल्थ करते ही मैंने आर्मी ज्वाइन कर ली और आर्मी में जाते ही फिर मेरा ये एडवेंचर का शौक़ आ गया कि मुझे एडवेंचरिंग करनी है, माउंटेनरिंग करनी है। फिर मैंने इसका कोर्स किया वहाँ पे। कोर्स करने के बाद फिर आ, मैं इसी एडवेंचर लाइन में रहा आज तक। और ये मेरा सपना था पहले से ही कि मैं माउंट एवरेस्ट चढ़ूँ। तो ये मेरे मेरे लिए बड़ी खुशनसीबी की बात है कि मेरे को मौका मिल गया और मैंने अपना जो मेरा सपना था वो मेरा पूरा हो गया।
आप एक दूर दराज पहाड़ी इलाके से बिलोंग करते हैं, क्या आपको लग रहा है इसका भी क्रेडिट जाता है, क्योंकि जो पहाड़ी लोग हैं उनमें अक्सर वो एक सलाहियत होती है, ताकत ताकत होता है, बहुत ज़्यादा सफ़र ट्रैवल करते हैं, बड़ी बड़ी चोटियों पे चढ़ जाते हैं, क्या ये क्रेडिट आप देना चाहेंगे?
जी। जी बिल्कुल, क्यों नहीं। मैं खुद एक पहाड़ी एरिया से हूँ तो मैं हर जितने भी ये गाँव के लोग हैं, इन सबको क्रेडिट जाता है इसका कि इनकी कुछ बचपन इनके साथ गुजारा था तो इनकी वजह से भी मेरे को बहुत सारा वो हुआ। तो बाकी फिर जब मैंने माउंटेनियरिंग कोर्स करे तो वहाँ और ज़्यादा सीखने को मिला मुझे तो इसकी वजह से भी ये क्रेडिट भी उनको जाता है।
अच्छा अगर मैं बात करूँ आपके पेरेंटल कोऑपरेशन या पेरेंट बैकग्राउंड की, फैमिली बैकग्राउंड की, तो आप मुझे बताइए आपके पापा वो क्या करते हैं? क्या वो आर्मी में है या कोई और तिजारत करते हैं? उसके बारे में बताइए, बैकग्राउंड जो फैमिली बैकग्राउंड।
जी, मेरे पापा जो हैं वो पहले आर्मी में थे और आर्मी उन्होंने आर्मी में उन्होंने 15 इयर्स के बाद फिर अपना रिटायरमेंट ले लिया और फिर रिटायरमेंट के बाद उन्होंने सिविल जॉब करी है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया में। श्रीनगर में उनकी ड्यूटी थी। तो 2007 तक उन्होंने उसमें सर्विस करके फिर रिटायरमेंट ले ली। रिटायरमेंट के बाद अभी घर में हैं।
अच्छा अगर मैं बात करूँ एडवेंचरल एक्टिविटीज़ की, यहाँ एडवेंचर एक्टिविटीज़ चाहे वो एरियल की बात हो, चाहे माउंटेनियरिंग की बात हो या चाहे वो एक्वेटिक की बात हो जो तैरते हैं लोग वाटर में, तो मुझे बताइए अगर आप आर्मी में नहीं होते, क्या आपको लगता कि ये क्या आपको मतलब लग रहा है कि ये प्लेटफॉर्म आपको मिलता, ये जो आपको प्लेटफॉर्म आज मिला है?
जी बिल्कुल, क्यों नहीं, मिल सकता था। जो इंसान के शौक़ होते हैं उनको इंसान किसी ना किसी तरीके से पूरा कर ही लेता है। तो लेकिन थोड़ा टाइम लगता है। ये था कि मुझे भी थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ता। तो जब मैं आर्मी ज्वाइन करी तो वहाँ मुझे एक लाइन मिल गई, तो उस उस प्लेटफॉर्म पे मैंने आगे चलना स्टार्ट करा तो मिल गया।
अच्छा अब हम बात करेंगे इस एडवेंचर की। तो आप एडवेंचर एक्टिविटी में आपने कब हिस्सा लिया और ट्रेनिंग कहाँ पे की और कितने साल से आप इस एक्टिविटी के साथ, इन एक्टिविटीज़ के साथ जुड़े हो?
जी, मैं जो ये एडवेंचर एक्टिविटीज़ है ये मैंने 2009 में इसका मैंने कोर्स करा। 2009 में जब एडवेंचर का एक कोर्स आया था तो मैंने वॉलंटियर करा वहाँ तब। तो मैंने कहा चलो मैं ये एडवेंचर वाला ये कोर्स करता हूँ, क्यों मैंने थोड़ा बहुत पढ़ा था इसके बारे में, शौक़ मुझे था लेकिन आर्मी में था तो शायद मेरे लिए मुश्किल था। लेकिन फिर मुझे एक लाइन मिल गई कि ऐसे कोर्स है, मैंने वॉलंटियर करा और फिर मैं 2019 में सॉरी 9 में हाई अल्टीट्यूड वॉरफेयर स्कूल है इधर गुलमर्ग में, वहाँ पे माउंटेनियरिंग की ट्रेनिंग होती है आर्मी पर्सन की, तो मैंने वहाँ पे करा। और कोर्स करते ही मैंने फिर इस पहली जो मेरी जो पोस्टिंग थी instructor posting as a trainer मैं सियाचिन बैटल स्कूल में रहा और तीन साल की मैंने डेपुटेशन पे वहाँ पे वो किया। उसके बाद फिर आज मैं presently Jawahar Institute of Mountaineering and Winter Sports में एज ए इंस्ट्रक्टर ट्रेनर हूँ वहाँ पे।
अच्छा आज आपने एक बहुत बड़ा अचीवमेंट हासिल किया, तो मुझे बताइए इस अब हम इस जर्नी पे आएंगे। आपने ये माउंटेनियरिंग का जो सफ़र है ये कब से शुरू किया? इस जो मैं इस माउंटेन की बात कर रहा हूँ, Mount Everest की बात, जो highest peak of the world है, इसकी जर्नी के बारे में बताइए, क्योंकि ऑलरेडी आपने बोला भी है, लेकिन आज हमारे नाजरीन सुनना चाहते हैं आपसे।
जी, मैं इसकी जर्नी जो है 2018 से स्टार्ट हुई है मेरी। 2018 में जब मैं Jawahar Institute of Mountaineering and Winter Sports में जब मैं डेपुटेशन पे वहाँ पे आया एज ए ट्रेनर, तो वहाँ फिर हमारे इंस्टीट्यूट का ही एक ये जाना था, एक्सपीडिशन जाना था माउंट एवरेस्ट के लिए। तो उसके लिए हम लोग बहुत सारे वहाँ लोग ये ट्रेनर थे। तो सिलेक्शन फिर जाते जाते सबका टेस्ट हुआ, जो सबका सब कुछ हुआ, फिज़िकली ज़्यादा इसमें रहता है। मैं हर माशाल्लाह मैं हर फिज़िकली फ़िट था, तो मेरी सिलेक्शन होगी। फिर हमारी ट्रेनिंग चली लगभग तीन तीन साल तक, 2021 तक। ट्रेनिंग में हमने हर जगह हिस्सा लिया। इससे प्री एवरेस्ट हमने एक किया जो उत्तरकाशी में है, त्रिशूल, जिसकी हाइट 7120 मीटर है, पीक है वो। तो वहाँ जाए जाके हमने उसे समिट करके आए। वो प्री था, वो प्री सक्सेसफुली हमने वहाँ पे कंप्लीट करा। फिर उसके बाद 2020 में हमारा ये एक्सपीडिशन जाना था, कोविड की वजह से कैंसिल हो गया। और फिर 2021 में हमने इसकी जर्नी 24 मार्च को हमने स्टार्ट करी अपना पहलगाम से। और 21 मार्च को जब हम यहाँ से निकले और दिल्ली में कुछ हमारा थोड़ा बहुत दो चार दिन हम वहाँ पे रुके और वहाँ जितने भी इक्विपमेंट कुछ कम ज़्यादा था वो किया। और उसके बाद फर्स्ट अप्रैल को हमने वहाँ से अपनी फ़्लाइट ली और काठमांडू गए। काठमांडू से हम वहाँ पे हमारा वो क्वारंटाइन हुआ चार दिन का और चार अप्रैल को हम काठमांडू से लुकला के लिए निकले, जो वर्ल्ड के टेन जो डेंजरस एयरपोर्ट है उनमें से एक लुकला भी आता है।
एयरपोर्ट।
और वहाँ जब हमने लैंडिंग करी और वहाँ से हमारा फिर माउंटेनियरिंग का ये ये हमारा ये प्रोग्राम स्टार्ट हुआ, तो वहाँ से फिर बाई ट्रैक जाना पड़ता है। वहाँ के ऊपर कोई गाड़ी नहीं जाती, कोई कुछ नहीं जाता।
गाड़ी वाड़ी नहीं।
फिर जो भी अपना पर्सनल इक्विपमेंट है, सामान है, उसको उठा के और फिर वहाँ से हम जब चार को निकले और बेस कैंप, जो एवरेस्ट बेस कैंप है, वहाँ हम बारह मई, बारह अप्रैल को पहुँचे।
अच्छा, आज आपको लग रहा है कि मतलब आज आपने कितने खुश हो, क्योंकि आपने पूरे कश्मीर का जो नाम है वो रोशन किया, अपने माँ बाप का। इस वक्त मेरे साथ आपके डैड भी है, उससे भी मैं बात करने की कोशिश करूँगा। कितनी खुशी खुशी महसूस हो रही है, कितनी मसरत महसूस हो रही है?
मुझे तो बहुत खुशी महसूस हो रही है और ये धन्यवाद देना चाहूँगा मैं पूरे अपने कौम को, जिनकी दुआओं की वजह से मेरा ये मिशन सक्सेस हुआ है। और ये मिशन जो था, ये लास्ट जब हमने फर्स्ट जून को सबमिट करा, जब हम टॉप पे पहुँचे, तब तक ये लग रहा था कि शायद नहीं होगा, शायद नहीं होगा, क्योंकि इम्पॉसिबिलिटी थी, क्योंकि साइक्लोन, जो साइक्लोन थे, जो ए, एक के ऊपर एक हिट हुआ वहाँ पे, उसने बहुत तबाही मचा दी वहाँ।
इम्पॉसिबिलिटी थी, वेदर भी साथ नहीं था।
जितने भी हमारा इक्विपमेंट था, जितने भी हमारे पास ऑक्सीजन था, राशन था, सब ख़त्म हो गया। फंस गए थे, बारह दिन तक हम कैंप टू में रहे ना। वहाँ पर दो दिन रहना एक क्लाइंबर के लिए, एक माउंटेनियर के लिए मुश्किल हो जाता है, और हम बारह दिन वहाँ रहे यही सोच के कि नहीं आज खुलेगा वेदर, कल खुलेगा, करते करते थर्टी मई को जाके ना उम्मीदी थी बिल्कुल कि ये था कि अब खाली हाथ लौटना है।
वो एक नाउमीदी सी छाई थी वहाँ।
और बहुत सारे हमारे साथ वाले जो माउंटेनियर, जो क्लाइंबर थे हमारे साथ Mount Everest पे जाने वाले, हाँ लगभग 450 परमिट मिले थे नेपाल गवर्नमेंट ने जिनको दिया था, ऑल ऑल वर्ल्ड के लोग थे, और जिनमें से हमने 170 के आसपास लोगों ने टॉप पे पहुँचे, बाकी सारे लोग ऐसे ही वापस आए। किसके कारण? वेदर के कारण। तो मैं thanks बोलना चाहूँगा पूरे अपनी कौम को, जिनकी दुआओं की वजह से मैं आज सक्सेस होकर अपने घर लौटा हूँ। बहुत खुशी हो रही।
अच्छा आप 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 जब टॉप पे थे, जब आप इस सफ़र के लिए, इस जर्नी के लिए निकले, तब आपने माँ बाप को कॉल की कि मेरे लिए दुआ करना है, घर वालों को कॉल की?
जी बिल्कुल, हमने जब मैं बेस कैंप से 21 मई को निकला तो हमने अपने डैड को कॉल करी, उन उनसे बताया कि अब दुआ करना कि हम सही सलामत वापस आ जाएं। तो मैं बहुत खुश हूँ कि उनकी दुआओं का ही शायद मुझे ये क्रेडिट मिला है।
अच्छा अक्सर कहा जाता है माउंटेनियरिंग जो है ये एक टेरेबल जॉब है, खौफनाक जॉब है, तो कितनी चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है इंसान को?
जी बिल्कुल है तो है, लेकिन इसमें जितना जितना इसमें डर है, जितना इसमें तकलीफ़ है, वो कहते हैं कि ना डर के आगे जीत है, तो वही है।
डर के आगे।
और दूसरा, जितने आप कष्ट झेलोगे किसी भी पहाड़ पे चढ़ने के लिए, जब उस पहाड़ के टॉप पे इंसान पहुंचता है तो वो सारे दुख दर्द भूल जाता है। एक अलग ही नज़ारा, एक अलग ही जन्नत दिखती है वहाँ पे। और जब मैं Mount Everest पे पहुँचा तो मुझे ऐसा लगता था कि मैं, अगर कोई बोलता है जन्नत है तो वो यहीं पे है और मैं वापस ही ना यहाँ से जाऊँ। ऐसा लगता है कि पूरी दुनिया मेरे कदमों के नीचे है। और उस टॉप पे ज़्यादा देर तक तो रुक नहीं पाता है, पौना एक घंटा हम रुके वहाँ पे, और ऑक्सीजन लिमिट का होता है वहाँ पे, ज़्यादा देर रुक नहीं सकता। तो बहुत खुशी हुई मुझे वहाँ।
मैं आपसे और एक दो बातें करूंगा, लेकिन सबसे पहले मैं आपके जो है डैड है उससे बात करने की कोशिश करूँगा।
जी बिल्कुल।
नाज़रीन, ये जो हमारे इकबाल साहब है, ये उसके डैड है, ये उसके फादर है। जब तक न माँ बाप की दुआएं हो किसी को, तब तक वो कोई भी अचीवमेंट नहीं अचीव कर सकता है, तब तक वो कोई सक्सेस अचीव नहीं कर सकता है। इसीलिए कहा जाता है कि माँ बाप जो है वो साया होते हैं एक बच्चे के लिए। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
आ, मुझे बताइए सर, आपके जो ये बेटे हैं खान साहब, इन्होंने एक बहुत बड़ी अचीवमेंट की।
जी। जी।
इन्होंने पूरे कश्मीर के साथ साथ मुल्क भर के साथ साथ यहाँ स्पेशली जो कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट है, एक फार फ्लंग एरिया है, यहाँ के दिलों पे राज किया और यहाँ के यहाँ के जो लोग हैं उनको एक सबक, एक मैसेज दी कि नहीं, कुपवाड़ा भी किसी से कम नहीं है।
जी, जी, जी। जी, जी। जी, जी। जी, जी। नहीं है।
तो आप क्या कहेंगे इस?
मैं ये कहता कहना चाहता हूँ कि मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ उस अल्लाह ताला का, जिस अल्लाह ताला ने इसको वहाँ से वापस सही सलामत लाया। और मैं बहुत खुशी से कहना चाहता हूँ कि दुआएं भी की हमने बहुत इसके लिए कि मेरे रब के आप इसको सही सलामत से वापस और जिस मकसद से गया है उस मकसद में पूरा करो इसको। और हमें फ़ख्र है कि इस इलाके में रिशवारी आवरा से एक नौजवान जो वहाँ से मुड़कर वहाँ वापस उस पहाड़ी से वापस कोई हिमालय के उस माउंटेन पहाड़ से वापस आए सही सलामत। और डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा को भी कि फ़ख्र है हमारे को डिस्ट्रिक्ट अपने का, डिस्ट्रिक्ट में एक आदमी वहाँ से सही सलामत आया। और इस इलाके का भी, हमें इस इलाके के लोगों को भी फ़ख्र है कि ऐसे ऐसे सब लोगों को होना चाहिए, सब नौजवानों को अपने आप पर फ़ख्र होना चाहिए कि किसी भी से कम पहाड़ी इलाका किसी से कम नहीं है। अगर कोई पहाड़ी हो वो किसी से कम नहीं है, लेकिन कहीं भी मुकाबले के लिए उनको छोड़ दें वो डट के रहते हैं और वो फतह लेकर आते हैं वहाँ से।
अच्छा, अगर हम बात करें जावेद साहब की, तो मुझे बताइए इकबाल साहब इकबाल साहब इकबाल साहब की, तो क्या बचपन में आ, किस तरह की ज़िंदगी आप लोगों के साथ गुजारता था, किस तरीके से आ, क्या शौक इसको आर्मी में?
इकबाल इकबाल साहब बहुत अच्छे। इसको शौक इसको शौक बहुत थी कि मतलब ये खेलता रहता था, क्रिकेट का खेल बहुत शौक शौकी था ये। तो जब भी ये जाता था घर स्कूल से वापस आता था तो निकल जाता था क्रिकेट खेलने के लिए। तो खेलने की इसकी बहुत शौक थी और पहाड़ चढ़ने की बहुत शौक थी, मतलब जाता रहता था पहाड़ी इलाके में भी, मतलब फिजिकली फिट रखता था अपने आप को, ये सुस्त नहीं रहता था बहुत, मतलब पहाड़ में जाना, चढ़ना, क्रिकेट खेलना, मतलब गेम खेलना, हर एक चीज़ में फिट रहता था। और शौक में पढ़ाई में थी। बाद में जब पढ़ाई इसने किया तो फिर मैंने इसको बोला, मैंने बोला आप जवाब ले लो आर्मी का। तो फिर वहीं
क्या ये आपकी चॉइस थी या इसकी भी दिलचस्पी थी?
नहीं, इसकी भी चॉइस थी, मेरी भी चॉइस थी। फिर मैंने इसको अपनी यूनिट में भेजा था, वहीं मेरी यूनिट में गया ही, जिस यूनिट में मैं नौकरी कर रहा था उसी में गया था फिर।
अच्छा, मुझे बताइए, अक्सर हम कहते हैं हमें एक्सपोजर कम मिलता है, हमें यहाँ प्लेटफार्म उस कदर नहीं मिलता है, लेकिन आप उन लोगों के लिए, उन वालिदैन के लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं जिनके बच्चे आगे जाना चाहते हैं, लेकिन वो उनका वो उनको वो डर सा है, खौफ सा है, नहीं प्लेटफार्म नहीं है, एडवेंचर नहीं है, एक्सपोजर नहीं है, उनके लिए आप क्या पैगाम देना चाहते हैं?
जी जी। जी जी। सब कुछ है, सब कुछ है, गवर्नमेंट ने सब कुछ दिया हुआ है। अगर बच्चा आगे निकले, आगे निकले, खेल कूद करे, हर एक गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट उसको हर जवाब देती है। पढ़ाई पढ़ाई पहले पढ़ाई करो, उसके बाद निकल जाओ आगे। और आगे उसको जाकर मतलब ये जब चला गया, यहाँ से चला गया, घर से चला गया, फौज में भर्ती हो गया, वहाँ से इनको प्लेटफार्म मिल गया, इसने अपना मतलब रास्ता बना लिया। तो इसके लिए हर एक माँ बाप के लिए है कि अपने बच्चे को घर में बैठा कर मत रखो, सब आगे निकालो। आगे उसको गवर्नमेंट जवाब दे देती है खुद ही, हर हर जगह दे देती है, जो जिस काम में जाएगा उस काम वो काम मिल जाता है वहाँ पर उसको।
अच्छा, अगर हम जब जावेद साहब उस लास्ट उस चूंची इकबाल साहब इकबाल साहब उस लास्ट पीक पे जा रहा था, क्या इसने आपको कहा था कि दुआ कीजिएगा, और आप लोगों ने कितनी दुआ इसके लिए?
इकबाल साहब हम हाँ, हम उस वक्त एतकाफ़ में बैठे हुए थे मस्जिद में, इसके लिए दुआएं कर रहे थे, रब से मांग रहे थे कि खुदाया सही सलामत इनको फतह करके ले आओ वहाँ से।
क्या आपको भरोसा था कि मेरा जो बेटा है वो मान लेते हैं कि वो मतलब एक शेर का बेटा है, तो वो जो फतह है, फतहबाजी मार के ही वापस आएगा।
बिल्कुल। मार के इंशाअल्लाह, अल्लाह पर भरोसा था, अल्लाह ने इनकी फतह किया वहाँ से।
अच्छा, जब आपने फिर ये सुना कि नहीं जावेद साहब ने वो मुकाम हासिल किया, वो अच्छी इकबाल साहब ने वो अचीवमेंट हासिल की, तो मुझे बताइए आपका दिल तो ऑलरेडी बाग, क्योंकि एक वाल जो यहाँ पे मकामी लोग हैं इन्होंने कितनी खुशियाँ मनाई?
मकाम इकबाल साहब। बिल्कुल, बहुत खुशियाँ मनाई इन्होंने, बहुत। हमने घर में भी बनाई, उन्होंने भी बनाई है बहुत। हर एक आया मुबारकबाद देने के लिए। यहाँ बोला आप लोगों को मुबारक हो कि आपका बेटा वहाँ से वापस आ गए, ठीक ठाक आ गए। जी हाँ, शुक्रिया।
शुक्रिया। तो इकबाल साहब से और एक दो बातें मैं करना चाहूँगा। मुझे बताइए, अगर यहाँ पे कोई जाना चाहेगा आ, मतलब इस एडवेंचर कोर्स के लिए, तो उसको क्या करना है, क्योंकि आप एक ट्रेनर भी है, और फाइनेंस कितना होना चाहिए? अगर कोई फाइनेंशियली उतना साउंड नहीं है, क्या उसको आपकी ओर से कोई हेल्प हो सकती है वहाँ पे?
जी बिल्कुल, क्यों नहीं। कोई भी अपने डिस्ट्रिक्ट का या अपने पूरे कश्मीर की बात कर रहा हूँ मैं, अगर कोई भी बंदा इस एडवेंचर में आना चाहे, इस माउंटेनियरिंग में आना चाहता है, तो मैं अगर उनको किसी भी तरह की हेल्प की ज़रूरत हो तो मैं हूँ, मेरे पास आएँ वो और मुझे बताएं, मैं उनकी हर तरफ से हेल्प करूँगा। और दूसरा इसमें फाइनेंशियल ट्रेनिंग बिल्कुल।
ट्रेनिंग कोर्स क्या रहता है?
और दूसरा हमारा जो यहाँ पे इंस्टीट्यूट है, हमारे पास बहुत पूरा ऑल इंडिया से लोग आते हैं यहाँ पे कोर्स के लिए। अपने कश्मीर वाले इतने नहीं आते जितने हमारे बाहर से आते हैं स्टूडेंट ये एडवेंचर कोर्स करने, माउंटेनियरिंग कोर्स करने के लिए। तो अपने यहाँ पे लोगों को पता नहीं है कि हमारे यहाँ भी एक नेशनल इंस्टीट्यूट है माउंटेनियरिंग का, वहाँ हमारे यहाँ पे है जवाहर इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग, हमारी वेबसाइट भी है और आप वेबसाइट पे जाइए, वहाँ पे कोर्सेज़ की डिटेल देखिए। आप यहाँ ज़्यादा फ़ी नहीं है, दस ग्यारह हज़ार के आसपास है, एक मंथ का कोर्स है। आप करिए, आगे आइए और हमारे तक जितनी हेल्प हो सकती है हम भी करेंगे।
अच्छा, कंसिस्टेंसी कितनी ज़रूरी है? आप आज घर में आए हैं, यहाँ पे आप रुक जाओगे तकरीबन एक या एक महीने, मान लेते हैं पंद्रह दिन, क्या यहाँ पे भी आप बिल्कुल माउंट माउंटेन्स पे वॉक करोगे, सड़कों पे वॉक करोगे, कंसिस्टेंसी मेंटेन करने के लिए?
जी बिल्कुल, मैं जब भी घर भी आता हूँ तो मैं अपना डेली जो रूटीन वर्क होता है मेरा वो मैं छोड़ता नहीं हूँ। मैं सुबह मॉर्निंग में एक डेढ़ घंटा अपना फिज़िकल वर्क जितना भी है वो कर लेता हूँ और इसीलिए ये जान के, ये सोच के कि मेरा ये जो फिज़िकल है ये हमेशा फिट रहे, ताकि मुझे ऐसे दोबारा से कहीं मौका मिले तो मैं वहाँ से भी अपने सक्सेसफुली वापस आ जाऊँ और सक्सेस लेके आ जाऊँ।
अगर आ, हम बात करें इस एडवेंचर स्पोर्ट्स की या माउंटेनियरिंग की, क्या इसमें करियर बन सकता है? क्या इसमें एम्प्लॉय एम्प्लॉयमेंट मिल सकती है? क्या ये एक करियर अपॉर्चुनिटी बन सकती है एक यूथ के लिए?
जी बिल्कुल, क्यों नहीं बन सकती। हमारे आ, हमारे यहाँ तो कश्मीर में अभी इसका इतना वो नहीं है, लेकिन बाकी स्टेटों की अगर बात की जाए तो अगर आप हरियाणा को मान के चलते हैं, हम उसको अगर आप देखेंगे, वहाँ पे अगर कोई भी माउंट एवरेस्ट चढ़ के आता है तो उसे एक तो जॉब मिलती है गवर्नमेंट की तरफ से और कुछ प्लाट वगैरह भी मिल जाता है। तो हमारे कश्मीर में भी धीरे धीरे हो जाएगा ये चीज़ें, लेकिन उसके लिए सबसे पहले अपने आप को तैयार करना है हमें, हाँ, ताकि हमें माउंटेनियरिंग के बारे में जानना है, ये माउंटेनियरिंग चीज़ क्या है और कैसी होती है, एडवेंचरिंग क्या है। यहाँ पे इतने अच्छे अच्छे पहाड़ हैं हमारे कश्मीर में, तो सबसे ज़्यादा पहाड़ तो हमारे कश्मीर में है। हाँ, स्नो ज़्यादा है, सारे एक चीज़ है। और आप लोग जाइए, जाके अपना माउंटेनियरिंग करिए। नहीं होता मेरे मुझसे कांटेक्ट करिए, मैं बताऊंगा कहाँ से क्या होना है, कैसे करते हैं। और नहीं तो हमारी वेबसाइट है, उस पर जाइए आप, Jawahar Institute of Mountaineering Winter Sports, वहाँ पे जाके अपनी वहाँ पे डिटेल देखिए, अपनी सीट बुक करिए और हमारे पास कोर्स के लिए आइए और अपना जो भी आपका ये टैलेंट है वो एक्सप्रेस कीजिए।
टैलेंट एक्सप्रेस कीजिए। अच्छा, अगर हम बात करें यहाँ एक ज़िम्नन मुझे बात याद आ रही है, कश्मीर के लोग, हालांकि ये पहाड़ी रीजन है पूरा कश्मीर, यहाँ माउंटेन्स भी बहुत ज़्यादा है, लोग भी बहुत ज़्यादा रहते हैं जो पहाड़ी है, लेकिन इसकी ओर कम क्यों जाते हैं? आपने खुद भी कहा माउंटेनियरिंग की ओर क्यों जाते हैं, आपको क्या लगा कहीं कहाँ पे अगर बाहर से हम यहाँ लोग आ रहे हैं, ठीक है वो आ रहे हैं, हम उनको वेलकम करते हैं, लेकिन अपने लो, लोग हैं वो इस एडवेंचर की ओर क्यों कम आते हैं?
आ, मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से, क्योंकि हम लोग हमें आ, हमारे पूरे कश्मीर को चारों ओर से पहाड़ों ने घेर रखा है।
आपकी एक्सपीरियंस क्या है?
हम जब भी सुबह आँख खोलते हैं तो सबसे पहले पहाड़ों पे ही नज़र पड़ती है। तो शायद मुझे लगता है कुछ के इस वजह से भी लोगों को पता है यार पहाड़ है, माउंटेन है, लेकिन ये पता नहीं है कि इसमें कितना वो है, कितना मज़ा है, माउंटेनियरिंग में कितना मज़ा है। कि आप जब भी कहीं किसी भी छोटे से छोटे पहाड़ पे जाते हो तो उस समय जो फीलिंग, जो खुशी आती है, उस उसको मैं बयान नहीं कर सकता, क्योंकि मैंने बहुत सारे ऐसे पहाड़ चढ़े हैं जो और अभी भी मैं चढ़ के आया हूँ, दुनिया का सबसे ऊंचा पहाड़ चढ़ के आया हूँ मैं। तो मुझे बहुत खुशी होती है और बहुत मज़ा आता है मुझे। इस दुनिया के शोर शराबे से दूर बंदा जब जाता है, किसी पहाड़ पे जाता है, तो वहाँ सारा इंसान जितना भी दुख दर्द जितने भी होते हैं सब भूल जाता है। एक जन्नती अलग ही नज़ारा होता है वहाँ का। आप मैं अपने पूरे कश्मीर की आवाम को, अपने ये यूथ को बताना चाहता हूँ कि आप एडवेंचर की ओर आइए, फिर देखिए आपकी लाइफ कितनी सेट हो जाएगी और कितनी अच्छी निकलेगी। तो
अच्छा अच्छा नेक्स्ट अब आपका जो टारगेट है, आपने जो आपका वो चैलेंज है वो तो ऑलरेडी क्रॉस किया है, highest peak of the world, वहाँ पे आप पहुँच गए हैं। अब नेक्स्ट कोई टारगेट है आपके सामने जो आप अचीव करना चाहते हैं?
जी, मैं टारगेट तो मेरे सामने बहुत हैं, लेकिन हालात को देखते हुए उन टारगेटों को मैं अपने पूरा करना चाहूँगा। तो नेक्स्ट मेरा ये टारगेट है कि मैं मानासलू एक पीक है 8000 मीटर की वो भी हाइट है उसकी। तो मेरा नेक्स्ट प्लान वो है कि मैं वहाँ जाऊँ। अभी देखते हैं कब टाइम मिलता है और कब उसके लिए मुझे प्लेटफॉर्म मिलता है। मैं कोशिश जारी रखूँगा, जब भी मिलता है तो मैं उसे पक्का करूँगा।
अच्छा, आपका मैंने एक छोटा सा बच्चा भी देखा, आप क्या क्या शौक है उसको बनाने का?
जी, मैं उसे पढ़ाना चाहता हूँ अभी तो आगे शौक का तो मुझे नहीं पता, पहले ये मैं देखना चाहूँगा कि वो पढ़ाई में कितने तेज़ हैं। तो ऐसे मैं उसे भी अपनी तरह एक माउंटेनियर बनाना चाहूँगा। मुझे भी आ, मुझे बहुत इससे लगाव है इस माउंटेन से, तो मैं अपने बेटे को भी माउंटेनियर बनाना चाहूँगा कि ताकि वो भी मेरी तरह अपने कश्मीर का नाम बिल्कुल बनाना चाहता हूँ।
और नेक्स्ट इकबाल बनाना चाहते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो नाज़रीन, ये थे इकबाल अहमद खान साहब, जिन्होंने रिसेंटली जो माउंट एवरेस्ट है, highest peak of the world, उसकी जर्नी की, उसको क्लाइंब किया सक्सेसफुली, वहाँ से वापस आए और आज ये घर में आए हैं। यहाँ के जो मकामी लोग हैं, इन्होंने बहुत ज़्यादा खुशियाँ मनाई है और स्पेशली इन्होंने जो नाम है वो पूरा नाम जो रोशन किया है कश्मीरियों का, इसके साथ साथ मुल्क भर के साथ साथ कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट का। आप बने रहें IBAN NEWS NETWORK के साथ, किसी और लाइव इंटरेक्शन प्रोग्राम में किसी और गेस्ट से मिलाएंगे। खुदा हाफिज़।